नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि रैबेस डी कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, रैबेस डी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए, और रैबेस डी कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, रैबेस डी एक ब्रैंड नेम है, रैबेस डी कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, रैबेस डी कैपसूल के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन रैबिप्राजोल 20 mg और डोमपेरिडोन 30 mg होता है, रैबेस डी कैपसूल पेट में उत्पन होने व पेट में अलसर होने पर, उल्टी आने पर और उल्टी आने का मन होने पर रैबेज डी कैपसूल का उप्योग किया जाता है। साइड इफेक्स को रोकने के लिए भी डॉक्तर रैबेज डी कैपसूल को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है। का उप्योग कुछ मेडिकल कंडीशन्स जैसे गैस्ट्रिक अलसर, एसिड रिफलक्स और जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी रैबेज डी कैपसूल का उप्योग किया जाता है। जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में रैबेज डी कैपसूल की वज़ह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में रैबेज डी कैपसूल की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे पेट में दर्ध होना, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर की मासपेशियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती है। इसके अलावा रैबेज डी कैपसूल की वज़ह से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है। इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना रैबेज डी कैपसूल को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार रैबेस डी कैपसूल को लेने से औस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है। रैबेस D-Capsule की वज़से ओस्टियोपोरोसिस तभी होता है, जब रैबेस D-Capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए. अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से रैबेस D-Capsule को ले रहे हैं, तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए, ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके, या आपको कैलशियम से भरप रैबेस D-Capsule को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है, आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर रैबेस D-Capsule को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं, रैबेस D-Capsule को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले ल सकती है, वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए रैबेस D-Capsule का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है, लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रैबेस D-Capsule को लेने की सलाह दे सकता है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रैबेज डी कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका रैबेज डी कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। झाल झाल